हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है श्री ओम चैनल में। आज हम बात करेंगे सपने में मछली यानी कि fish को खाना कैसा होता है। दोस्तों, हमें बहुत अलग तरह के सपने आते हैं जब हम गहरी नींद में सोते हैं और ये सपने हम सोचते भी नहीं हैं और हमें आ जाते हैं अलग तरह के। हमने इस बारे में कोई विचार नहीं किया होता है, लेकिन सपने हमें कुछ ना कुछ संकेत देने के लिए आते हैं। वो बताते हैं कि हमें किस तरह से आगे कार्य करना चाहिए या हमें संभलना चाहिए या किस तरह से व्यवहार करना चाहिए ताकि हम जान सकें कि आने वाले निकट भविष्य में क्या होने वाला है या क्या हो सकता है। इसी तरह से यदि हम मछली का सपना देखते हैं, अब दोस्तों ये सपना किसी को भी आ सकता है, आप वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन, सपने तो संकेत देते हैं और ये किसी भी तरह से किसी भी को भी आ सकते हैं। तो सपने में मछली को खाना क्या संकेत देता है, आज हम जानेंगे। प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें, आपका सहयोग मेरे लिए अमूल्य और महत्वपूर्ण है। तो यदि आप सपने में देखते हैं मछली को खाते हुए और वो मछली बनी हुई पकी हुई, मतलब जैसे किसी सब्जी को खाया जाता है लाइक वैसे ही पकी हुई प्रिपेयर मछली होनी चाहिए। तो यदि आप मछली को खाने में खाने की तरह देखते हैं तो यह अच्छा संकेत है दोस्तों। यह संकेत बताता है कि आने वाले समय में आप यदि किसी परेशानी या किसी बीमारी से घिरे हुए हैं या आप किसी सरवाइव कर रहे हैं किसी परेशानी या बीमारी से, तो उससे आपको छुटकारा मिलने वाला है। मछली को बनी हुई पकी हुई मछली को खाते हुए देखना बीमारी या परेशानी से छुटकारा मिलने का संकेत है। यदि वहीं आप देखते हैं कि आपकी प्लेट में या आपकी थाली में मछली को आपने लिया हुआ है, खाने के लिए सर्व किया हुआ है और गलती से या किसी भी तरह से वो गिर जाती है या आप उस मछली को खा नहीं पाते हैं, तो ये संकेत देता है कि आपके जो कार्य चल रहे हैं या आपका जो भी सेहत संबंधी या परेशानियां हैं वह ठीक तो होने की कोशिश कर रहे हैं, आप अपनी सारी व्यवस्थाओं को आप ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं से कोई रुकावट आ रही है आपके सामने। किन्हीं परिस्थितियों सिचुएशन की वजह से आपका कार्य वो हो नहीं पा रहा है और वो बनते बनते रुक जा रहा है यदि आप खा नहीं पा रहे हैं मछली को आप लेते हुए भी। और यदि दोस्तों आप देखते हैं कच्ची मछली को खाते हुए, तो ये अच्छा संकेत नहीं है। यह संकेत बताता है कि आप जिस भी योजना में, कार्य में, व्यापार में, नौकरी में जो भी कार्य कर रहे हैं, योजना बना रहे हैं, तो उसमें आपको और ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है और उस योजना को शुरू करने से पहले आपको उस पर और रिसर्च करने की आवश्यकता है ताकि आपको किसी तरह की कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े आगे। तो मतलब कच्ची मछली को खाते हुए देखना आपको संकेत दे रहे हैं और ज़्यादा अवेयर और आगाह होने का कि आप ये काम करने से पहले थोड़ा और सोच विचार कर लें।
अच्छी तरह से योजना बना लें। और वहीं दोस्तों आप देखते छोटी छोटी सी मछलियों को तो छोटी छोटी मछलियाँ संकेत करती हैं लाइफ में छोटी छोटी परेशानियों को होने का। तो यदि आपने ऐसा सपना देखा है तो इससे डरने की आवश्यकता नहीं है। आपको ये सपना दिखाया गया है ताकि आप अपनी परेशानियों को, आने वाले संकेत को समझ के उनसे निपटने का और उनको दूर करने का काम कर सकें। तो सपने किसी भी तरह के आते हैं तो वह संकेत होते हैं कि आपको उनसे कैसे संभलना है और उन परेशानियों को कैसे दूर करना है, इस प्रकार करने की योजना बनाना है। तो दोस्तों, सपने में मछली को खाना दिखना इस तरह से संकेत करता है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपका सहयोग मेरे लिए अमूल्य और महत्वपूर्ण है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए।